नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। और Gujarat विधानसभा के रिजल्ट के बाद अब सबसे बड़ी खबर आ रही है कि Gujarat में आम आदमी पार्टी को बहुत बड़ा झटका लगता हुआ नजर आ रहा है और अरविंद Kejriwal के लिए ये सदमे की खबर हो सकती है कि उनके जो पांच विधायक चुन के सामने आए हैं, अब उनमें होड़ मच चुकी है BJP में शामिल होने की। एक तरफ तो बता दें आपको कि अभी नई नई चुनी सरकार है, उसका शपथ ग्रहण भी शुरू नहीं हो पाया है, लेकिन जो आम आदमी पार्टी के विधायक हैं अब उनकी BJP में ज्वाइनिंग का सिलसिला शुरू हो गया है। और आम आदमी पार्टी के एक विधायक बताए जा रहे हैं जो विसावद सीट से इस बार चुनाव जीत के आए हैं, जो जूनागढ़ जिले में स्थित है, और वहां से जो आम आदमी पार्टी के विधायक इस बार चुन के आए हैं भूपत भाई भायाणी, अब वो बात आ रही है सामने कि उनकी पूरी BJP के बड़े नेताओं से उनकी बातचीत हो चुकी है और अभी कुछ समय बाद वो BJP में शामिल हो सकते हैं। और उसके बाद ये बताया जा रहा है जो भूपत भाई भायाणी है उनके हाथ में ये जिम्मा होगा कि जो बाकी विधायक आम आदमी पार्टी के जो चार और विधायक बचे हुए हैं या Congress के कोई और विधायक बचे हुए हैं जो उनके संपर्क में हो सकते हैं, जो उनके साथी हो सकते हैं, उनको भी BJP में शामिल कराने का सिलसिला शुरू हो चुका है। और ये देखिए बहुत बड़ी खबर है कि जो आम आदमी पार्टी इतरा रही थी कि Gujarat इलेक्शन के बाद उनको जो तेरह प्रतिशत वोट शेयर मिला है उसकी वजह से जो वो राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा उन्हें हासिल हुआ, उससे अरविंद Kejriwal काफी उत्साहित नजर आ रहे थे। भले ही उनकी जो आईबी की रिपोर्ट है वो सच साबित नहीं हुई है, पता नहीं कौन सी आईबी की रिपोर्ट थी उनके पास जो उनको बता रही थी कि आम आदमी पार्टी की वहां पर बहुमत से सरकार आ रही है, लेकिन अरविंद Kejriwal को सबसे बड़ा सदमा अब लग गया है कि उनके जो विधायक हैं, पांच विधायक बड़ी मुश्किल से उनके जीत के आए थे, कहां वो दम भर रहे थे तिरानवे से ज्यादा विधायकों का, लेकिन उनके जो पांच विधायक थे उनमें से भी अब एक विधायक अब bhartiya janta party में कुछ समय बाद जब ज्वाइनिंग हो जाएंगे तो उस समय ये देखना होगा कि जो अरविंद Kejriwal लगातार ये दम भर रहे थे कि हमारे विधायक कोई बिकने वाले नहीं हैं और लगातार ये कह रहे थे कि हम एक अलग ही राजनीतिक राजनीति को करने के लिए मैदान में आए हैं, लेकिन उनके जो विधायक हैं वो लगातार अब BJP के संपर्क में बताए जा रहे हैं। और अब भी कुछ समय बाद इन चार और विधायकों के पर भी तलवार लटकी है कि ये कभी भी BJP में शामिल हो सकते हैं। तो आम आदमी पार्टी के लिए सबसे बुरी खबर है कि उनका जो राजनीति का सफर है वहां पर Gujarat में वो जैसे ही ऊपर चढ़ता हुआ नजर आ रहा था, उससे पहले ही उनके विधायक अब BJP को ज्वाइन करने लगे हैं। और इस खबर की पुष्टि की है वहां के पूर्व मुख्यमंत्री विजय रूपाणी और नितिन पटेल द्वारा। जब उनसे पूछा गया कि क्या आपके संपर्क में कोई आम आदमी पार्टी का विधायक है, तो, तो उन्होंने ये कहा कि कोई भी हो, हमारे लिए हमारी पार्टी में सभी के लिए दरवाजा हमेशा खुले रहते हैं और अगर कोई हमारी पार्टी से जुड़कर जनता की भलाई करना चाहता है तो उसमें कोई रोक टोक नहीं है। और नितिन पटेल से जब ये पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमें जरूरत नहीं है किसी की, विधायकों को जरूरत हो सकती है कि उनके इलाके में जो अगर विकास के काम करने हैं तो वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो ये बहुत बड़ी खबर है कि BJP के बड़े नेताओं से भी ये पुष्टि हो रही है कि कोई बड़ा आम आदमी पार्टी का विधायक BJP में कुछ समय बाद शामिल हो सकता है। तो लगातार ये बताया जा रहा है कि आम आदमी पार्टी जो Gujarat चुनाव में भारी भरकम वहां पर पैसा लुटा के आई थी, उसने पूरी कोशिश की थी कि वहां सरकार में आए, तमाम बड़े बड़े एडवर्टाइजमेंट छापे गए, एक साल से ज्यादा बड़े बड़े टीवी चैनलों पर उन्हीं के एड, यूट्यूब में सबसे ज्यादा जो एडवर्टाइजमेंट चल रहे थे Gujarat में वो आम आदमी पार्टी के चल रहे थे। लेकिन जो परिणाम निकल के साम-, सामने आया उससे अरविंद Kejriwal की जो आंखें हैं वो चौंधिया गई कि जो bhartiya janta party है उसकी एक सौ छप्पन से ज़्यादा सीटें कैसे आ सकती हैं। वो तो समझ रहे थे कि जो Congress का पूरा जनाधार था वो Gujarat में वो पूरा खिसक कर जैसे दिल्ली में आ गया, जैसे पंजाब में आम आदमी पार्टी की झोली में बिन बैठे बैठाया आ गया, वैसे ही Gujarat में होगा। लेकिन Gujarat में ऐसा होने वाला बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि जो Congress है, जो उसकी पकड़ है Gujarat के ग्रामीण इलाकों में, उसको कोई डिगा भी नहीं पाया है। लेकिन इस बार जब आम आदमी पार्टी ने Congress के कुछ वोट शेयर पर सेंध मारी की तो उसकी वजह से bhartiya janta party की जो सीटें हैं उसमें इतनी बढ़ोतरी हो गई कि एक सौ बयासी में से एक सौ छप्पन सीटें, लगभग सत्तासी परसेंट सीटें उनके खाते में आ गई। और अभूतपूर्व इस बार विजय करते हुए पूरे रिकॉर्ड तोड़ते हुए अपने पिछले जो, अ, narendra modi के रिकॉर्ड था एक सौ सत्ताईस सीटों का Gujarat इलेक्शन में, और खुद जो Congress का रिकॉर्ड था उन्नीस सौ सैंतालीस में जब आजाद हुए थे भारत, उस समय जब इलेक्शन हुए थे Gujarat में पहली बार, उस समय Congress की सीटें आई थी वहां डेढ़ सौ, तो उसको भी पार करते हुए इस बार एक सौ छप्पन सीटें bhartiya janta party ने वहां पर ली हैं। तो ये बहुत बड़ी खबर है यहां पर Gujarat में कि जो Congress पार्टी है उसको बड़ा झटका तो पहले ही लग चुका है, उनकी जो वोट शेयर है पहले से वो खिसक कर छब्बीस परसेंट के आसपास आ गया है। और जो सीटों का जो आंकड़ा था पहली पिछली बार सतहत्तर सीटों का, उससे कम होकर इस बार वो केवल सत्रह सीटों पर महज सिमट गई। और आम आदमी पार्टी जो दम भरी थी सरकार बनाने का, वो पांच सीटों पर, अ, सिमट गई। लेकिन अब उनके विधायक धीरे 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 अब खबरें जो निकल के सामने आ रही है कि वहां ऐसा हो सकता है कि जो आम आदमी पार्टी का पूरा जो जनाधार है वो BJP में शामिल हो सकता है, क्योंकि विधायक अगर शामिल होते हैं तो उनके जो समर्थक होते हैं, जो उनका पूरा वोट शेयर होता है, वो भी उस नेता के साथ आ जाता है। तो ये देखना होगा कि जहां जहां आम आदमी पार्टी के, चाहे वो जूनागढ़ में हो, चाहे वो नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में हो, चाहे वो अलग-अलग जगह हो, जहां भी आम आदमी पार्टी की सीटें आई हैं पांच, वो नेता अब BJP में किसी भी वक्त शामिल हो सकते हैं। और जो आम आदमी पार्टी के नवनिर्वाचित जो सब, अ, एमएलए हैं, भूपत भाई भायाणी, जो अभी BJP में शामिल होने वाले हैं, तो उनके अब जिम्मे ये आने वाला है कार्य की जो बाकी विधायक और बचे हैं आम आदमी पार्टी के, वो भी कभी भी किसी भी वक्त BJP में शामिल हो सकते हैं, तो उसके लिए उनके पास जिम्मेदारी दी जाएगी। और वहां से जो आम आदमी पार्टी के पांच विधायक हैं उनको BJP शून्य पर करना चाहती है, क्योंकि वहां पर जो BJP का गढ़ है उसमें बिल्कुल भी BJP ये नहीं चाहती है कि वहां पर अरविंद Kejriwal का कोई भी नामो निशान वहां पर बचे। तो उनके जो विधायक हैं वो धीरे धीरे अब bhartiya janta party में शामिल हो रहे हैं। और अब तो खबरें ये भी आ रही हैं कि Congress के कुछ बड़े बड़े जो विधायक अब जीत के आए हैं सत्रह, उनमें से भी एक बड़ी संख्या BJP में शामिल हो सकती है। तो ये Congress के लिए भी बड़ी खतरे की घंटी है कि उनके भी जो विधायक हैं, जिस तरीके से आम आदमी पार्टी के विधायक शामिल हो रहे हैं BJP में, वो भी किसी भी वक्त BJP में शामिल हो सकते हैं। अभी शपथ ग्रहण तक नहीं हुआ है Gujarat सरकार का। Gujarat में जो BJP की नवनिर्वाचित सरकार बनी है, कल वहां पर उनका शपथ ग्रहण होगा। उसमें पूरे बड़े लेवल पर यह पूरी तैयारी की गई है, जिसमें BJP के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री राजनाथ जी, नितिन गडकरी, सारे बड़े नेता वहां पर BJP के शामिल होंगे, क्योंकि इतनी बड़ी प्रचंड बहुमत के साथ BJP अपने गढ़ को बचाने में कामयाब रही है। और लगातार 27 साल के बावजूद, एंटी इनकम्बेंसी होने के बावजूद ये दिखाई दिया कि प्रो इनकम्बेंसी वोट शेयर पहले से ज़्यादा बढ़ा है BJP का। तो ये पूरी जो है इसको जश्न की तरह BJP मना रही है। और उससे पहले आम आदमी पार्टी का MLA BJP में अगर ज्वाइन हो जाता है तो इस BJP और इस खुशी को बढ़ाना चाहती है। और जो अरविंद Kejriwal उनको बड़ा ये झटका दिया गया है BJP द्वारा कि उनके जो एमएलए हैं अभी दो दिन भी नहीं हुए हैं जीत के जश्न के, कि उनको ये बहुत बड़ा झटका लग गया है आम आदमी पार्टी को। और जो वहाँ उनका कैडर था Gujarat में आम आदमी पार्टी का, वो धीरे धीरे खिसकता हुआ नजर आ रहा है। और जो सपना था अरविंद Kejriwal की वो Gujarat में अपनी सरकार बनाएंगे, वो तो पहले ही चकनाचूर हो चुका है। लेकिन जो उनके गिने चुने विधायक आ रहे हैं, अब उन्होंने ये जिम्मा उठा लिया है कि अरविंद Kejriwal को बड़ा झटका दिया जाए और अब वो BJP में शामिल हो रहे हैं। वहीं जो खबर निकल के सामने आई है कि इस इलेक्शन के रिजल्ट के बाद जैसे ही लोगों को पता लगा कि आम आदमी पार्टी ने Congress के जो सीटें थी, जो उसके वोट शेयर थे, उसको काटा है और जो 26 परसेंट या 27 परसेंट Congress के वोट शेयर आया है, ये इस वजह से आया कि आम आदमी पार्टी ने वहां पर 13 परसेंट की सेंधमारी की, या तो Congress के वोट शेयर में या विपक्ष के वोट शेयर से 13 परसेंट उनका वोट शेयर कम किया, जिसकी वजह से BJP की सीटें बम्पर ऐसी ऐसी जगह BJP की जीत हुई है जहां पूरे आज़ादी के बाद अब तक वहां पर BJP नहीं आ पाई थी। लेकिन जब आम आदमी पार्टी ने Congress के वोट शेयर को काटा, तो उसके बाद वहां पर BJP की जीत हो गई। तो इससे जो लोग हैं जिन्होंने आम आदमी पार्टी को इस बार वोट दिया है वो खासे नाराज हैं, क्योंकि जो आम आदमी पार्टी है वो तो खुद की सीटें नहीं निकाल पाई, लेकिन उसको चक्कर में जिन लोगों ने इस यह सोचकर वोट दिया था कि ये पार्टी है जो यहाँ से जीत के BJP के खिलाफ खड़ी होगी, लेकिन ना तो आम आदमी पार्टी अपनी सरकार बना पाई, ना ही अपने इतने विधायक ला पाई कि वो विपक्ष में हो। तो इस वजह से काफ़ी जो वहाँ के लोकल लोग हैं जिन्होंने आम आदमी पार्टी को यह सोच के वोट दिया था कि ये BJP के सामने खड़ी होगी और उसको चुनौती देगी, वो अब दिखाई नहीं देता है। और काफ़ी जो वोटर हैं वो वहाँ पर निराशा से भरे हुए हैं कि हमने सबसे बड़ी गलती कर दी कि आम आदमी पार्टी को वोट देकर अपना पूरा जो पूरा सपना था उनका कि BJP को इस सीट से दरकिनार रखना, वो ऐसा लग रहा है कि वहाँ के जो वोटर हैं वो काफ़ी नाराज़ हैं। और अगले इलेक्शन में ये हो सकता है कि उनकी जो ये गलती थी आम आदमी पार्टी को आजमाने की, एक बार उनको मौका देने की, ये अगली बार जितने भी परसेंट वोट शेयर इस बार आए हैं आम आदमी पार्टी को, वो अगली बार इससे बिल्कुल आधी से भी कम हो सकती है। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये वहाँ के स्थानीय लोग उनसे बात करके हमें पता चल रहा है। वो हर बार ये कह रहे थे कि हमने गलती कर दी आम आदमी पार्टी को वोट देकर, क्योंकि ना तो वो खुद की सीट निकाल पाए ना Congress को निकालने दिया। तो सबसे बड़ा ये वहाँ के लोगों में सेटबैक है कि उनको बहुत बड़ा निराशा साबित हुई है कि अरविंद Kejriwal ने जो सपना सजाया था, जो बड़ी बड़ी बातें की थी कि हमारी ही सरकार आ रही है, आप एक और धक्का दीजिए, तो उससे वहाँ के लोग खासे नाराज हैं। और अरविंद Kejriwal का उस दिन के बाद Gujarat का दौरा नहीं हुआ है, वो वहाँ के लोगों से मिलकर नहीं आए हैं। जितनी भी सीटें उनकी पांच सीटें आई हैं उनका धन्यवाद नहीं किया उन्होंने, तो इससे वहाँ के लोग अपने आप को ठगा महसूस कर रहे हैं। तो अब जो ये खबर आ रही है कि आम आदमी पार्टी के एमएलए एक शामिल होने जा रहे हैं BJP में, तो अब धीरे धीरे उनके जो बाकी विधायक हैं उनमें भी अब होड़ मचनी शुरू हो गई है कि कब वो BJP में शामिल हों। तो ये देखना होगा कि शपथ ग्रहण समारोह से पहले कितने आम आदमी पार्टी के विधायक BJP को ज्वाइन करते हैं और कितने उसके बाद ज्वाइन करते हैं। तो इसी तरीके से बाकी खबरों को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।